MP में चुनावी साल है और चुनावी साल में नेताओं के अपनी पुरानी पार्टी को छोड़ने का सिलसिला जारी है। अब कांग्रेस को लगा है बड़ा झटका और कांग्रेस के इस बड़े नेता ने इस्तीफा देकर सबको चौंका दिया। कौन वो नेता है और किस अंचल का नेता मैं आपको बताऊंगा, और वो नेता जिसने कांग्रेस को ऐसी जगह जीत दिलाई थी नगर पालिका में जहां पर कांग्रेस को कतई उम्मीद नहीं थी कि कांग्रेस यहां पर अपना अध्यक्ष बना पाएगी। मैं बात कर रहा हूं आगर मालवा के नगर पालिका अध्यक्ष नीलेश पटेल की। नीलेश पटेल ने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया है। वो सामने तो नहीं आए, लेकिन सोशल मीडिया पर उन्होंने जो कुछ लिखा वो आपको नजर आ रहा है। उन्होंने ये भी लिखा सोशल मीडिया पर कि मैं प्राथमिक सदस्य से इस्तीफा दे रहा हूँ, ऋणी रहूंगा जो लोगों ने स्नेह और प्यार दिया है। कहीं उन्होंने ये भी लिखा कि अपनी सवारी तो ऐसे निकल निकलेगी जैसे आना है जिसको आए। तो ये तो खैर उनकी अपने भाव अभिव्यक्ति है जो उन्होंने उस तरीके से सोशल मीडिया पर की, लेकिन इसे कांग्रेस के लिए झटका माना जा रहा है। आगर मालवा में बीजेपी का दबदबा देखा जाता है और बीजेपी के दबदबे के बावजूद ये वो नीलेश पटेल हैं, ये खुद भी पार्षद बने थे, नगर पालिका चुनाव हुए थे, इनकी पत्नी भी चुनाव जीती थी और उस चुनाव में किसी को उम्मीद नहीं थी कि कांग्रेस का नगर पालिका अध्यक्ष बनेगा, क्योंकि कांग्रेस बिल्कुल बहुमत के पास नहीं पहुंची थी। करीब 11 पार्षद कांग्रेस के थे, 10 बीजेपी के थे और 2 पार्षद ऐसे थे नगर पालिका में जो बीजेपी के सपोर्टर थे, यानी बीजेपी के पास बहुमत जाता हुआ साफ दिख रहा था। उस दौर में कांग्रेस ने यहाँ पे नगर पालिका अध्यक्ष बनाया था और नीलेश पटेल उसके पीछे थे और नीलेश पटेल खुद नगर पालिका अध्यक्ष बने थे। यही वजह है कि उस समय उन्हें कमलनाथ तक ने प्रशंसा की थी और पीठ थपथपाई थी। लेकिन ऐसा क्या हुआ, अब राजनीतिक सरगर्मी आगर मालवा में तेज हो गई है, क्योंकि कांग्रेस के बड़े नेता, बताया गया, हमारे संवाददाता ने जब बात करी, हालांकि वो सामने नहीं आए नीलेश पटेल, फोन पर बात हुई, तो उनका ये कहना था कि बड़े नेताओं ने संपर्क तो किया लेकिन वो अपना निर्णय नहीं बदलेंगे, वो कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देंगे। क्या वजह है कि जिस नेता ने बीजेपी के मुंह से जीत छीनकर कांग्रेस को जीत दिलवा दी, जिसने अपनी जीत से सबको चौंकाया था, कांग्रेस को यहां पर कामयाब बनाया था आगर मालवा में, वो नेता पार्टी क्यों छोड़ रहा है? नीलेश पटेल का कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देना सियासी हलकों में चर्चा का विषय है, क्योंकि नगरपालिका अध्यक्ष जैसे बड़े पद पर होने के बावजूद लगातार कांग्रेस के प्रति निष्ठावान रहने वाले नीलेश पटेल ने आखिरकार पार्टी से इस्तीफा क्यों दिया? देखिए, चुनावी साल है, जैसे मैंने आपसे कहा था, चुनावी वर्ष में ये स्थितियां बन रही है मध्य प्रदेश में। बीजेपी के कई नेता कांग्रेस में आ रहे हैं जो कई वर्षों से पार्टी के सच्चे सिपाही थे। यहाँ पर कांग्रेस के इस युवा नेता ने इस्तीफा देकर सियासी हलचल पैदा कर दी है। आगर मालवा से आप तक खबर पहुंचाई प्रमोद कारपेंटर ने। आप देखते रहे MP Tak.